नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवा और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel ShivaOnlineClasses। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian Army में निकली एक और नई भर्ती के बारे में। तो चलिए दोस्तों आपको लेकर चलते हैं हम उस नोटिफिकेशन पे जहां पर यह भर्ती निकली हुई है और इस वीडियो में हम आपके लिए बताएंगे इस भर्ती से रिगार्डिंग ए टू जेड, मतलब आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी, आपका फिजिकल फिटनेस क्या होना चाहिए, आपकी हाइट, आपका वेट और जो भी रिलेटेड इस भर्ती से चीज़ें होंगी हम इस वीडियो में आपके लिए सब के सब बताने वाले हैं। तो वीडियो छोड़कर कहीं मत जाइएगा दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड करने के बाद में दोस्तों इस भर्ती से रिगार्डिंग जो भी डिटेल्स होगी मैं आपको पूरी की पूरी यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। उसके बाद में मैं इसको जूम कर लेता हूँ और आपको कौन-कौन सी पोस्ट पे यहाँ पर भर्तियाँ हैं वो आपको मैं बताने वाला हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देखेंगे आप सोल्जर टेक्निकल मेल। ठीक है, तो सोल्जर टेक्निकल मेल की ये दोस्तों भर्ती है। यहाँ पर एज लिमिट यहाँ पर दी गई है साढ़े सत्रह साल से तेईस साल तक। मतलब अगर आपकी एज एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों सबसे अच्छी बात क्या होगी मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जो हाइट है बहुत ही ज़्यादा कम ली जा रही है, बिल्कुल क्लर्क की तरह यहाँ पर हाइट ली जाएगी एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर। ठीक है, तो एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर यहाँ पर हाइट ली जाएगी और आपका वेट भी दो के जी कम लिया जा रहा है, अड़तालीस के जी आपका वेट लिया जा रहा है और चेस्ट आपका सतहत्तर सेंटीमीटर जो कि नॉर्मल लिया जाता है। प्लस आपके लिए जो चेस्ट होगा वो पाँच सेंटीमीटर का एक्सपेंशन भी करना पड़ेगा। तो इस भर्ती में दोस्तों आपको अप्लाई करने के लिए जो एजुकेशन की ज़रूरत पड़ेगी वो होना चाहिए आपके पास में आपको इंटरमीडिएट यानी कि दोस्तों टेन प्लस टू क्लास पास होना चाहिए। उसके बाद में आपके पास में जो सब्जेक्ट होंगे वो physics, chemistry, math, physics, chemistry, math and English with fifty percent marks आपके पास में होना चाहिए। उसके बाद में किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके पास में जो भी सब्जेक्ट हैं, जैसे आपके पास में ट्वेल्थ में पांच सब्जेक्ट होंगे तो पांचों सब्जेक्ट में किसी भी सब्जेक्ट में चालीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। ठीक है, मतलब आपकी जो ओवरऑल परसेंटेज होनी चाहिए वो पचास परसेंटेज और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में चालीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो ये बात होगी दोस्तों सोल्जर टेक्निकल मेल की। उसके बाद में यहाँ पर हम बात करते हैं सोल्जर टेक्निकल एमुनिशन एग्जामिनर, ठीक है। तो एमुनिशन एग्जामिनर से आप समझ रहे हैं कि यहाँ पर जो भा-, भारतीय सेना के गोला बारूद डिपो होते हैं उनमें इनकी ड्यूटी होती है। तो ये है दोस्तों soldier technical ammunition examiner AT, ठीक है। एज लिमिट इनकी भी साढ़े सत्रह से तेईस साल ली जा रही है। उसके बाद में एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों आपकी जो हाइट होगी वो एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर ली जाएगी, वेट आपका एक फोर्टी एट के जी और चेस्ट आपका सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर। इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपको ten plus two exam pass होना ज़रूरी है। विद आपके पास में जो सब्जेक्ट होना चाहिए वो physics, chemistry, math and English. बाकी की जो एजुकेशन की परसेंटेज है वो पिछली ट्रेड के हिसाब से ही, जो कि मैंने ऊपर बताया था आपके लिए, मतलब आपके लिए जो ओवरऑल परसेंटेज होना चाहिए पचास परसेंट और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में चालीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों soldier technical aviation group X. तो यहाँ पर जो ग्रुप एक्स है यहाँ से कुछ लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, तो इसके बारे में मैं बता दूंगा आपके लिए। ग्रुप एक्स और ग्रुप वाई दो ग्रुपों में आर्मी में भर्ती होती है। तो ग्रुप एक्स के लिए दोस्तों करीब छः हज़ार रुपये की जो है वो एक्स्ट्रा सैलरी मिलती है। इनको ग्रुप ए का ग्रुप एक्स का अलाउंस मिलता है जो कि करीब छः हज़ार रुपये होता है, ठीक है। तो अगर आप ग्रुप एक्स में भर्ती होंगे तो आपको छः हज़ार रुपये एक्स्ट्रा आपकी जो होगी सैलरी दी जाएगी आपके लिए। तो इस भर्ती में भी आपको अप्लाई करने के लिए साढ़े सत्रह से तेईस साल तक आपकी एज लिमिट होना चाहिए। एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन तक आपकी डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए और आपकी जो हाइट है वो एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर होना चाहिए, वेट आपका फोर्टी एट के जी और चेस्ट आपका सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर। इंटरमीडिएट पास होना चाहिए आपको दोस्तों इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए। Physics, chemistry, math and English आपके पास में ये चार सब्जेक्ट होना मैंडेटरी है। किसी भी सब्जेक्ट में चालीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए और ओवरऑल जो परसेंटेज होना चाहिए आपकी वो पचास परसेंट होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे सोल्जर टेक्निकल nursing assistant. तो यहाँ पर ये एनए की भर्ती है दोस्तों, सोल्जर टेक्निकल nursing assistant. तो nursing assistant में आपको भर्ती देखने के लिए साढ़े सत्रह साल से तेईस साल तक आपकी एज होनी चाहिए। एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, मतलब आपके जन्मतिथि होना चाहिए। हाइट आपकी एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर, वेट फोर्टी एट के जी और जो चेस्ट होगा आपका वो सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर होना जरूरी है। उसके बाद में दोस्तों टेन प्लस टू आपको पास होना चाहिए विद Physics, chemistry, biology and English आपके पास में यहाँ पर सब्जेक्ट होना जरूरी है। यहाँ पर दोस्तों मैथ हट गया है, मैथ की जगह पर आ गया है यहाँ पर बायोलॉजी, ठीक है। तो अगर आप सोल्जर nursing assistant की भर्ती देख रहे हैं तो आपके पास में इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी जैसे सब्जेक्ट, ये चार सब्जेक्ट होना मैंडेटरी है। ओवरऑल जो आपकी ट्वेल्थ में परसेंटेज होनी चाहिए वो पचास परसेंट होना चाहिए और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में चालीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो थी दोस्तों कौन कौन सी ट्रेड पे भर्ती निकली है उसके बारे में। अभी हम आपके लिए बताने वाले हैं दोस्तों कि ये जो भर्ती है वो कहाँ पर निकली है और इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, army recruiting rally for soldier technical category at Paidal ground Mandi HP from 6 अक्टूबर 2020 टू 14 अक्टूबर 2020। तो यहाँ पर दोस्तों जो भर्ती है वो 6 अक्टूबर 2020 से 14 अक्टूबर 2020 के बीच में ये भर्ती होनी है। और ये भर्ती होनी कहाँ पर है दोस्तों? पैदल ग्राउंड मंडी। तो मंडी है दोस्तों हिमाचल प्रदेश में। तो ये जो भर्ती है वो हिमाचल प्रदेश के युवाओं के लिए है। अब हिमाचल प्रदेश के कौन-कौन से युवा इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं वो मैं आपके लिए बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो 7 अगस्त 2020 से 20 सितंबर 2020 के बीच में स्टार्ट हो जाएंगे। तो आज है दोस्तों 6 अगस्त, यानी कि कल से इस भर्ती के लिए जो है आपके ऑनलाइन आवेदन आप कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद में आपकी जो एडमिट कार्ड होंगे वो आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे 21 सितंबर 2020 के बाद में आपको मिलना शुरू हो जाएंगे। तो 21 सितंबर तक आपको इंतजार करना पड़ेगा। 20 सितंबर तक आप भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। 21 सितंबर से आपके पास में एडमिट कार्ड आना आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे स्टार्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों इस भर्ती में अगर आप शामिल होना चाहते हैं तो आप शिमला, सिरमौर, सोलन, किन्नौर इन हिमाचल प्रदेश, ये इन डिस्ट्रिक्ट से आप अगर बिलोंग करते हैं, मैं एक बार डिस्ट्रिक्ट का नाम फिर से बता देता हूँ, शिमला, सिरमौर, सोलन एंड किन्नौर। अगर आप इन डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं तो आप 6 अक्टूबर 2020 से 14 अक्टूबर 2020 के बीच में पैदल ग्राउंड मंडी के लिए जा सकते हैं, अगर आपने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करके रखा हुआ है तो, जो कि 7 अगस्त 2020 से 20 सितंबर 2020 के बीच में स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों सोल्जर टेक्निकल की ये जो वैकेंसीज हैं बहुत अच्छी वैकेंसीज होती हैं यहाँ पे। तो उसके बाद में दोस्तों आपके कुछ हम फिजिकल के बारे में बता देते हैं, क्योंकि मैं जो वीडियो बनाता हूँ उसमें जो कैंडिडेट्स होते हैं, जो युवा होते हैं, वो हमसे फिजिकल के बारे में ज़रूर पूछते हैं। तो यहाँ पर जो फिजिकल है दोस्तों उसमें कोई भी चेंजेस नहीं है, जैसे नॉर्मल फिजिकल आर्मी का होता है वही फिजिकल होगा आपका। आप यहाँ पर देख सकते हैं 1600 मीटर की रनिंग होगी, उसके बाद में आपके बीम होंगे, उसके बाद में 9 फीट डिच होगी, उसके बाद में जिग जैग बैलेंस होगा। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप 5 मिनट 30 सेकंड तक आप अपनी रेस को 1600 मीटर को पूरी करते हैं तो आपके लिए 60 मार्क्स दिए जाएंगे, और 5 मिनट 31 सेकंड से 5 मिनट 45 सेकंड तक अगर आप रेस पूरी करते हैं तो आपको 48 मार्क्स दिए जाएंगे। उसके बाद में दोस्तों पुलअप्स और बीम की यहाँ पर बात कर लेते हैं तो अगर आप 10 पुलअप लगाते हैं तो आपको 40 मार्क्स दिए जाएंगे, 9 पुलअप्स लगाते हैं तो आपको 33 मार्क्स दिए जाएंगे, 8 पुलअप्स लगाते हैं तो आपको 27 मार्क्स दिए जाएंगे, 7 पुलअप्स लगाते हैं तो आपको 21 मार्क्स दिए जाएंगे और 6 पुलअप्स लगाते हैं तो आपको 16 मार्क्स दिए जाएंगे। उसके बाद में 9 फीट डिच और जिगजैग बैलेंस आपको ओनली नीड टू क्वालिफाई करनी है, इसको आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो ये थी दोस्तों आपके फिजिकल की डिटेल और डॉक्यूमेंट वगैरह क्या क्या लेके जाने हैं अगर आपको पता नहीं है, पता करना है आपके लिए, तो आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे क्या होगा मैं आपके लिए आपकी पूरी जो भी क्वेरी होगी उनकी कमेंट में आपको रिप्लाई देता रहूँगा। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जय हिंद, जय।